विस्तार से दही बाजार ओर वरिज के पास रविवार को दो पर बारा बज़े एक ट्रक की चपेट में आने से बारा वर्ष ये बच्चे की मौत हो गई रतका नाम गनेश नंदनवार बताया जा रहा है इस दुरगटना के बाद ट्रक चालक ट्रक छोड़ कर फरार हो गया लेकिन पुलिस ने कुछ देर बाद उसे गिरबतार कर लिया बच्चे की मौत से तिलमलाएं लोगोंने रास्ता रुकान दुलनकिया और सरकार से मांग की कि बच्चे के परिजनों को 25 लाग का मौवजा और घर के किसी एक सदस्य को सरकारे नोकरी दी जाए दही बाजार पुलिया के पास रविवार दोपेर लगबग 12 बजे ट्रक की चपेट में आने से 12 वर्षिय बच्चे की मौत हो गई इस दुरगटना के बाद पबलिक सडक पर उतराई और हंगामा खड़ा कर दिया दुरगटना के बाद ट्रक चालक फरार हो गया बताय जाता है कि ट्रक चालक शराप के नशे में गाड़ी चला रहा था फरार ट्रक चालोग को पुलिस ने बाद में गिरफतार कर लिया हाथसे के बाद जमा हुई पबलिक ने जम कर हंगामा किया पबलिक की मांग थी कि दही बाजार में प्रती दिन अनाधिकृत बाजार लगता है जिसके कारण आए दिन हाथसे होते ही रहते है वहाँ उपसेत नागरिकों से सरकार से 25 लाख रुपे के मुआवजे तथा बच्चे के परिवार के किसी एक सदस्य को सरकारी नौकरी देने की मांग की है त्या मुलाला महरास्ट शाष्ना कोलून योग्यती मदद मिलाला पाईजे त्याचा परिवारा लगता नौकरी मिलाला पाईजे आनि त्याला ठेक्केदारा कलन एक विशेश वेगणी मदद मिलाला पाईजे आणि इते जी वेवस्ता जी आए बाजाराची की हाँ अत्राइज बाजार नहीं है मक्चा बरपूर खाई दिवसा पसुन हाँ बाजार इते भरतो या बाजारा मुड़े अश्या लाहन मोटे छोटे बरपूर गटने जाले ही चौती ते पाच्वी गटना है या चा अधी मारवाडी चाउका मदे सुद्धा अश्या पकार्चा फाइटल जाला होता या फाइटल मदे सुद्धा एक 24 वर्षे चे 23 वर्षे ची बुलगिया आम दो स्पोर्ट बावलेली हुदी या चा मुए जी अजुन जो हाजो टी पाइट जो दालेला है इत्ते अजुन समोर अभगातो नेची सम्भावना है तरी शाषनाने अनी पोलिस विवागाने या सर्व गोष्टी ची पूर्ण पने दक्षता गेऊन इत्ते परत अशी दुरगटना वाहलान नको या ची नोंद ग्यावी तवसच इतला परिजरातल्य लोकानना ट्रासिक पासनल जा एन जाना एन पासनल कसस हरुक्षन मिडेल या गोष्टी गड़े विशिस लक्षे दायला पाईजे अनी आन्चा मनन ने ये सा है नागपुर माणागर पाली का इस दुरगटना के बाद एक बाद तो साफ हो गई है कि इस निर्माना धीन पुलिया के आसपास और विवस्था का आलाम है लोगों ने यहां से बाजार को भी हटाने की मांग इस दोरान की है तता संबने ठेकेदारों से भी मुआवजा देने की मांग नागरी को ने इस दोरान की तता है काफी पर उनको लोगों ने समझाए लेकिन ही निमाने अरो हाथसा हो गया इस प्रकार एक ट्रक ने जो गौरतलब रहे कि दही बाजार की पुलिया का काम वर्षों से कच्छु अगती से चल रहा है आए दिन इस पुलिया का निरिक्षन किया जाता है और तारीक दे दी जाती है कि इस तारीक तक पुलिया का यातायाज शुरू हो जाएगा लेकिन ऐसा होता नहीं मिलती है तो बस तारीक पर तारीक तारीक पर तारीक